आने वाले दो से तीन सालों में या फिर एक्चुअल पॉसिबिलिटी है कि आने वाले पाँच सालों में भी चाइना और पाकिस्तान के साथ साथ Bangladesh भी India के लिए एक बहुत ही बड़ी जियोपॉलिटिकल चैलेंज बन जाए। और आपको ये लग रहा हो कि इसके चांस तो यार बहुत कम है, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो ऑलरेडी Bangladesh में जो नए पावर होल्डर्स हैं उनकी स्टेटमेंट जारी है, मैं कहूँगा कि बहुत ही ज़्यादा चिंताजनक है। आप यहाँ देख पाओगे कि कुछ आर्टिकल्स मैं आपको दिखाना चाहूँगा। Mohammed Yunus जो Bangladesh की जो इंटरिम सरकार है, अस्थायी सरकार, उसके एडवाइज़र हैं, यानी कि एक पीएम की पोस्ट है, मान लीजिए जो कहने को एडवाइज़र हैं, adviser to the government of Bangladesh, मगर एज अ प्राइम मिनिस्टर ही काम करेंगे। इन्होंने हाल ही में India को एक डायरेक्ट वार्निंग ये दी थी कि अगर Bangladesh कल को अनस्टेबल बन गया, ठीक है, यहाँ पे अगर वो कह रहे हैं कि अगर Bangladesh कल को अनस्टेबल बन गया तो इसका इम्पैक्ट India को बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव तरीके से देना होगा। तो इन्होंने इसकी तीन लोकेशन गिनवाई है India के अंदर जहाँ पे ये अस्थिरता बनवा सकते हैं। तो इन्होंने कहा कि Bangladesh कल को अस्थिर होता है तो India की जो स्टेट है वेस्ट बंगाल, यहाँ पर अस्थिरता आएगी। नॉर्थ ईस्ट India की इन्होंने पूरी बात करी कि पूरे नॉर्थ ईस्ट India में अस्थिरता आएगी। और साथ ही साथ इन्होंने म्यांमार देश को भी सीधा सीधा यहाँ पे टारगेट करके बोला है कि वहाँ भी आएगी। देखो म्यांमार के देखिए यहाँ पर एक बात इसलिए कह रहे हैं क्योंकि देखो वहाँ पर रोहिंग्या crisis हुआ था, ठीक है, उसके अलावा कई रिफ्यूजीज़ का इशू है वहाँ पर। Bangladesh कल को जेन्युइनली अगर कोलैप्स कर जाता है या फिर कोई या फिर कोई इंटरनल इश्यूज Bangladesh के बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो म्यांमार को भी ये जो है काफ़ी दिक्कतें झेलनी पड़ेगी। जो इनकी स्टेटमेंट है ना, मैं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हमने ये देखा है जो Mohammed Yunus अपने आप में ये जो इंसान है कोई मोस्ट पावरफुल आदमी नहीं है Bangladesh में। ये कहने को Bangladesh की सरकार के एडवाइज़र हैं और आगे भी किसी न किसी तरीके से पावर में रहेंगे, मगर ये इस इतने भी पावरफुल नहीं है, ठीक है। अ, मगर जैसे ही Bangladesh में चुनाव होते हैं ना, now again मैं यहाँ मान के चल रहा हूँ कि चुनाव होते हैं, क्योंकि हम सब जानते हैं कि जैसे म्यांमार है वहाँ पे आर्मी का कंट्रोल है, तो ऐसी है जैसे जो Bangladesh है वो कहने को तो डेमोक्रेटिक है, लेकिन सबको पता है कि पीछे उसकी पावर आर्मी की ही है। ओके, now again यहाँ मैं मान के चल रहा हूँ कि चुनाव होते हैं। अगर चुनाव होते हैं तो उस केस में probably BNP Bangladesh Nationalist Party, Khaleda Zia की ये पार्टी मोस्ट प्रोबेबली पावर में आएगी, क्योंकि shiekh hasina की पार्टी को काफ़ी हद तक डिसमेंटल कर दिया गया है। ये जो political Party है इन लोगों ने ऑलरेडी India को लेकर बहुत ज़्यादा अग्रेसिव स्टेटमेंट देना स्टार्ट कर दी हैं। आप यहाँ देख पाओगे BNP की लीडरशिप ये कह रही है it will be tough to cooperate with India. Now India के साथ कोऑपरेट करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा अगर India हमारी एनिमी की हेल्प करेगा। Now enemy, यहाँ पे एनिमी कौन है, तो एनिमी ये कहना चाहते हैं कि एनिमी है इनकी shiekh hasina. तो shiekh hasina जैसे आप जानते हैं इस वक्त India में है, ठीक है, इनका जो वीज़ा है यूएसए ने सस्पेंड कर दिया है और यूके ने भी इनके सामने हाथ जोड़ लिए कि भैया यहाँ बताना, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये तो उनको असाइलम नहीं दे पाएंगे।
तो अभी के लिए shiekh hasina ये सोच रही हैं कि आगे करना क्या है। तो वैसे आपको बता दूं, shiekh hasina अपना घर Bangladesh में बहुत ज़्यादा शॉर्ट नोटिस पर छोड़ के आई हैं। यहाँ पे उन्होंने कुछ वहाँ सोचा नहीं, इनको कुछ कोई प्लान था नहीं, इन्होंने बस बहुत शॉर्ट नोटिस पे इन्होंने ये डिसाइड किया कि India चलते हैं, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी हालात ख़राब हो चुके थे। ठीक है, इनको भी उम्मीद नहीं थी कि आर्मी जो है ये इनको धोखा दे जाएगी। तो ये जो प्रोटेस्ट है, इनका जो खुला हाथ दे रही है आर्मी कि जो जाओ, जाओ जो करना है कर लो पार्लियामेंट के अंदर। उन्होंने भी पार्लियामेंट के दरवाजे खोल दिए आम पब्लिक के लिए। उन्होंने जाके अब देखा होगा कि कैसे वायरल वीडियोज़ में वो जाके उनके घर पे और पार्लियामेंट में कैसे अफरा तफरी कर रहे हैं, और उसकी वीडियो काफ़ी वायरल हुई थी। ठीक है, तो shiekh hasina जिस जल्दबाजी में Bangladesh से India में आई ना, तो कई रिपोर्ट्स में ये पब्लिश किया गया कि इनके पास खुद के खर्चे के लिए भी पैसे नहीं थे। तो इनके जो हेल्पर्स थे जो उनके साथ आए थे, उन्होंने अपने पैसों से इनके लिए वहाँ से कॉमन जगह से वहाँ से ख़रीदारी करी है। इनके पास टोटल रुपीज़ तीस हज़ार रुपये कुछ कैश था और वो कैश भी इनके पास अब ख़त्म हो गया है। हाँ, अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि shiekh hasina गरीब हो गई हैं या इनके पास पैसे जो थे ख़त्म हो गए हैं। हाँ, ये एक वेल टू do family से हैं। इनकी जो बाकी फैमिली, इनके जो बाकी बेटे हैं, इनके पुत्र है, वो अच्छा खासा पैसा कमाते हैं और अच्छा खासा पैसा इनके पास है भी इस वक्त। तो ऐसा नहीं कहूँगा कि इनके सारे पैसे ख़त्म हो गए हैं, पर हाँ, जैसे ये शॉर्ट नोटिस में यहाँ पे आई थी, खुद अभी ज़्यादा इतना you know stun है, इतनी स्टन है कि इनको समझ नहीं आ रही कि करना क्या है। ये समझ लीजिए अपने आप को इस वक्त गैदर कर रही हैं कि करना क्या एक्चुअली में, अभी क्या हो रहा है सिचुएशन, इनको क्या आगे स्टेप्स लेने हैं। तो रिपोर्ट्स ये आ रही हैं, या तो ये हो सकती है कि रशिया चली जाएँ या फिर फिनलैंड, या फिर हो सकता है कि यूरोप के किसी देश में चली जाएँ। पॉसिबिलिटी ये भी है कि ये दुबई चली जाएँ। तो BNP को ये सब भा नहीं रहा है। India में shiekh hasina है ना, तो India इनकी मदद कर रहा है। तो shiekh hasina अभी के लिए तो यहाँ पे रुकी हुई हैं। तो इस बात को लेके ये कह रहे हैं कि India के साथ कॉपरेट करना मुश्किल हो जाएगा। अब तो आप देख लीजिए इनकी ये क्या मेंटेलिटी है। और अभी तो ये लोग पावर में आई भी नहीं है, अभी तो इलेक्शन हुए भी नहीं है, और अभी BNP के पास कंप्लीट पावर आई भी नहीं है, और ये अभी से इतने अग्रेसिव स्टेटमेंट दे रहे हैं India के लिए। और मैं आपको बता दूं, अगर ये लोग एक बार पावर में आ गए ना, तो आपको बता रहा हूँ, they will create a lot of problems for India. Bangladesh से निपटने का बता दूं कि एक ही सोल्यूशन रहेगा India के सामने कि अप फ्रंट डायरेक्ट बात करनी होगी इनसे। अब वो दिन नहीं रहे कि हम डिप्लोमेसी करेंगे, प्यार प्यार से खेलेंगे, ओपनली बात नहीं करेंगे और you know diplomacy करते रहेंगे वो। अब हमारे सामने एक सिंपल सोल्यूशन ये रहेगा कि इनके सामने अप फ्रंट होके डायरेक्ट अपनी बात रखी जाए। और यहाँ पर एक बात तो नोट करने वाली ये रहेगी कि ना जो ट्वीट करा है पीएम Modi ने, इस ट्वीट को मैं हिस्टोरिक बोलूँगा। हिस्टोरिक इसलिए बोलूँगा, अब आप कहेंगे कि इसमें हिस्टोरिक वाली क्या बात है, तो इसमें हिस्टोरिक इसे बोलने वाली बात ये है कि इस ट्वीट में जो पीएम Modi ने वर्ड्स यूज़ किए ना, तो ये मेरे लिए काफ़ी हिस्टोरिक है। आप यहाँ पढ़ेंगे ensuring the safety and protection of Hindu and all the other minority communities. PM Modi ने ओपनली पिछले दस सालों में पहली बार ये जो वर्ड है ना हिंदू, इसका इस्तेमाल किया है। नहीं तो पीएम Modi ने के ट्वीट देख लेना, उन्होंने आज तक ये जो वर्ड है ना हिंदू, इसको हमेशा ही अवॉइड किया है कि मैं यूज़ ना करूँ, क्योंकि लोग कहीं ऑफेंड ना हो जाएं, किसी चीज़ का गलत मतलब ना निकाल लें। आपको पता है कि Bangladesh में किस तरीके से हिंदूज़ पे बहुत ज़्यादा हमला हो रहा है, ऑफेंस हो रहा है। एक बात यहाँ पे नोट करना, Mohammed Yunus भी Bangladesh में अपनी मीडिया के सामने ये कह रहे थे, उन्होंने खुद एडमिट किया है कि हाँ बिल्कुल हिंदुओं पे जो अटैक हुआ है वो गलत है और गलत तरीके से अटैक किया जा रहा है और यहाँ पे हमें इन्हें रोकना चाहिए। तो यहाँ पे मैं ये कहूँगा कि पीएम Modi की जो ट्वीट है ना, अपने आप में बहुत प्रेशर क्रिएट करती है Bangladesh पर, क्योंकि देखिए Bangladesh बिल्कुल India में प्रेशर डाल सकता है। कल को अगर ये जो चिकन नेक है ना, जो ये जो एरिया है पर सिलीगुड़ी कॉरिडोर है, यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करके कुछ मान लो टेररिज्म अपने देश में कंट्रोल ना करके जिस तरीके से पाकिस्तान करता है, तो यहाँ में चले आएंगे, कभी चले जाते रहेंगे, कुछ ना कुछ होता चल रहा है, होता रहेगा। ठीक है, Bangladesh ने भी कल को ये करना स्टार्ट कर देना तो इससे प्रॉब्लम आ सकती हैं। उनको प्रॉब्लम तो बिल्कुल आएंगी ही आएंगी। जैसे वेस्ट बंगाल में सिलीगुड़ी कॉरिडोर और नॉर्थ ईस्ट में म्यांमार, तो प्रॉब्लम झेलेगा ही झेलेगा। और ना मुझे यहाँ पे एक बात ये बोलनी पड़ेगी कि जियो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं जो प्राइमरीली आसियान कंट्रीज़ को देखते हैं, उनकी एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है। उन्होंने रिसेंटली ये कहा है कि पॉसिबिलिटी है कि Bangladesh अगर BNP के अंडर आता है ना, तो ये जो देश है बहुत ज़्यादा अल्ट्रा नेशनलिस्टिक बन जाएगा। तो ये जो लोग अगर अपना फिर बजट देंगे ना, उसमें इनका जो डिफेंस बजट है वो बढ़ के आएगा। तो ये कल कोई छोटी बात और कोई सरप्राइज़ करने वाली बात नहीं होगी कि एक स्मॉल स्केल वॉरफेयर हो सकती है Bangladesh और म्यांमार के बीच में। तो देखो यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि जो म्यांमार है वो भी वो भी एक मिलिट्री डिक्टेटरशिप के अंदर अंडर आता है। ठीक है, Bangladesh में अभी एक हाइब्रिड मॉडल चल रहा है, यानी कि पाकिस्तान वाला चल रहा है। जैसे पाकिस्तान में कहने को डेमोक्रेसी है, पर वहाँ पे सारी जो पावर है वो आर्मी के पास है। ठीक है, मेन जो पावर है वो आर्मी के पास ही है। तो यहाँ पे situation can get very bad between Myanmar and Bangladesh as well. और रोहिंग्या crisis, जो रोहिंग्या रिफ्यूजी crisis, वो वहाँ पे एक रीज़न हो सकता है। उसके अलावा एक बार यहाँ मैं यही बोलूँगा कि Bangladesh में देखिए economy तो गिरने वाली है ही, ये तो होना ही है। Bangladesh में आने वाले टाइम में जो इन्फ्लेशन है ना, इनके जो Exports थे जो रिकॉर्ड स्पीड से आगे बढ़ रहे थे, उनमें बहुत तेज़ गिरावट आने वाली है। हमने जो ऑलरेडी देखा हुआ है कि जो India के जो गारमेंट Exports हैं, देखिए Bangladesh कुछ ऐसा तो नहीं है कि इनके यहाँ पे इन्फोसिस और टीएसएस वगैरह जैसी कंपनियाँ हैं, तो इनके यहाँ जो मेन काम हो रहा है ना, जैसे जैसे इनके जो मेन काम है, इनके जो गारमेंट एक्सपोर्ट हो रहे थे उसके बेसिस पे Bangladesh में नौकरियाँ आ रही थी। इनके यहाँ स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कुछ हद तक बेहतर हो गया था और मैं ये तक कहूँगा जो पर कैपिटा इनकम है वो India के मुकाबले भी इन्होंने अच्छा कर दिया था। तो ये जो सारी तरक्की आप देख देखी होगी, ये कुछ टाइम में सब हवा होने वाली है, ये सब यहाँ से जाने वाली है। ऑलरेडी हमने देखा है कि Bangladesh crisis की वजह से इनके गारमेंट एक्सपोर्ट कम हुए हैं और जिसकी वजह से इंडियन गारमेंट एक्सपोर्ट में 10 से लेकर 20% का जंप आया है। तो ये तो बस अभी हमको डेटा बता रहा हूँ, तो कुछ महीने रुक जाइए, इंडियन गारमेंट इंडस्ट्री का जो यहाँ पे बूम है वो हमें देखने को मिलेगा।
तो Bangladesh को आने वाले समय में भारत की आवश्यकता पड़ेगी लोन लेने के लिए। ये लोग चाहेंगे कि India से ही लोन लें और लोन India इनको लोन दे, और ये लोग चाहेंगे कि अगर कल को म्यांमार से बातचीत हो जाए तो कहीं ना कहीं India इनकी हेल्प करे, और ये और भी वेरियस एस्पेक्ट्स में India की हेल्प चाहेंगे, तो हमें उसे लेवरेज करना होगा। अगर हमारी हेल्प चाहिए तो आप बॉर्डर सिक्योरिटी पे ध्यान दीजिए, उसको मेंटेन करके रखिए। जो वहाँ पे आपकी माइनॉरिटीज़ कम्युनिटी है उनको आप प्रॉपर प्रोटेक्शन दीजिए, और ओपनली ये जो बातें हैं Bangladesh के साथ करनी पड़ेंगी, उनको बताना पड़ेगा कि हमें यही से सब चाहिए, ना कि एक यू नो ढीली ढाली सी डिप्लोमेसी। तो आप कह लीजिए कि तभी हम एक कंक्लूजन तक पहुंच पाएंगे और हमारे रिलेशनशिप्स इंप्रूव हो पाएंगे। और याद रखिएगा कि जो अभी तीस्ता रिवर का इशू है वो भी अभी कम्प्लीटली सॉल्व नहीं हुआ है। तो आने वाले समय में Bangladesh एक टेस्ट बन के उभरेगा Jaishankar साहब के लिए। तो जो भी कुछ अपडेट आती है मैं तो मैं आपको अपडेटेड वीडियोस के साथ वो भी आपको लिए लाता रहूँगा। अभी मैं वेट कर रहा हूँ एक्चुअली Bangladesh में इलेक्शन कब होते हैं, that will be very interesting, क्योंकि उनके इलेक्शन में ना यूएस क्या कहता है क्या नहीं कहता है वो बड़ा इंटरेस्टिंग होगा जानना। क्योंकि यूएस इनके इलेक्शन के बारे में, जैसे कि पिछली बार जब shiekh hasina जीत गई थी तो उस टाइम पे इलेक्शन जब हुए थे उन्होंने यूएस, यूएसए ने इनको कहा था कि ये सब धांधली है, ठीक है। तो जिस टाइम पे shiekh hasina जीती थी उन्होंने, उन्होंने shiekh hasina के इलेक्शंस को धांधली कह दिया था, ठीक है। तो इस बार भी धांधली की बात ये लोग कहते हैं नहीं कहते हैं, it will be very interesting to see. और अगर आप यहाँ पे ये सोच रहे हो कि सर ये बताइए कि आप पहले एक बात चल रही थी ना कि जो थ्योरी सामने आई थी कि shiekh hasina ने इंडक्शन दिया कि Bangladesh म्यांमार के बीच कंट्री बनाई जाएगी, तो देखो उसको लेकर अभी बहुत डेवलपमेंट चल रही है, ठीक है। अ, मैं आप सबसे कहूँगा कि सब्र रखिए, फ्यूचर में ये जो एरिया है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होकर उभरेगा, इससे आपको मेरे को तो सब कुछ सीखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मैं एडमिट करूँगा कि यहाँ पे बहुत कुछ सीखने को है। So let's hope for a good. और अगर कुछ अपडेट आता है तो मैं उसके लिए आपको अपडेट करता रहूँगा वीडियोस में। Thanks for watching.